गाईज आप सभी लोग न्यूस पेपर के बारे में तो जरूर जानते होंगे जो अकबार होता है अकबार यानि कि जो घर पे रद्धी के रूप में पढ़ा रहता है हमारे दादा पर दादा पढ़ते रहते हैं लेकिन क्या आपको पता है कि newspaper में newspaper का full form क्या होता है तो चलिए इसका मतलब हम समझाते है newspaper में n का मतलब होता है north और e का मतलब होता है east w का मतलब होता है west और s का मतलब होता है south अब बच्चा paper, paper का मतलब होता है देखे p का मतलब होता है past A का मतलब end और P का मतलब होता है present E का मतलब होता है event और R का मतलब होता है report दोस्तों यह जानकारी जानकर आपको कैसा लागा कमेंट सक्षन में कमेंट करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे ऐसे interesting वीडियो को देखने के लिए